आज हम बनाने जा रहे हैं चावल से एक बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही सिंपल नाश्ता जो झटपट से बनके तैयार हो जाएगा सिर्फ 5 मिनट में। और इसे बनाने के लिए न तो आपको चावल को भिगोने की ज़रूरत है और ना ही पीसने की ज़रूरत है, बस इसे हमें पानी में घोलना है और झटपट से हमें इसे बना लेना है। तो इसे बनाना बहुत सिंपल है। तो चलिए देखते हैं इसे हमें कैसे बनाना है। तो एक बाउल लिया है मैंने और उसमें डालेंगे एक कप चावल का आटा और इसमें डालेंगे एक छोटा गाजर जिसे मैंने इस तरीके से कद्दूकस कर लिया है और एक मीडियम साइज़ का प्याज है जिसे बारीक कट कर लिया है। दो बड़े चम्मच धनिया पत्ती को भी बारीक कट किया है, थोड़े से करी पत्ते उसे भी बारीक कट कर लिया है, दो हरी मिर्च उसे भी हमने बारीक कट किया है और एक छोटा चम्मच जीरा और स्वाद अनुसार नमक। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इस प्रकार। अब हम इसमें डालेंगे दो कप पानी। इसमें हमें दो कप पानी थोड़ा-थोड़ा करके डालना है और इसका हमें एक पतला सा घोल बना लेना है। तो आप इसमें जो पानी है वो थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करिएगा। तो फ्रेंड्स, यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, शेयर करिएगा, लाइक बटन दबा दीजिएगा और साइड में जो घंटी है उसे प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको हमारे नए वीडियोस कब अपलोड हो रहे हैं इसके नोटिफिकेशन मिले। तो ये हमारा पतला सा घोल जो है वो बनके तैयार हो चुका है। अब हम इसे ढक करके 5 मिनट रेस्ट करने के लिए रख देते हैं। तो चलिए अब हम चटनी बना लेते हैं। तो चटनी बनाने के लिए मैंने एक चौथाई कप मूंगफली लिया है। इसे हमें ड्राई रोस्ट करना है, यानी बिना तेल के इसे हमें भूनना है बिल्कुल हल्के आंच पे। आप देख सकते हैं कि हमारा जो मूंगफली है वो भून चुकी है। अब हम इसे निकाल के रख देते हैं और इसे ठंडा करके और इसका जो स्किन है वो निकाल देंगे। अब हम एक चौथाई कप सफ़ेद तिल ले लेते हैं। इसे हमें बिल्कुल लो फ्लेम पे यानी बिल्कुल कम आंच पे एक मिनट हमें इसे भूनना है। तो चलिए हमारा एक मिनट हो गया है, गैस को बंद कर देते हैं और तिल को ठंडा कर लेते हैं। तिल को ठंडा करके हमें ग्राइंडिंग जार में हम इसमें डाल देंगे और इसमें डाल देंगे छिलका उतरा हुआ मूंगफली और इसमें दो बड़े चम्मच हमने इसमें कच्चा नारियल डाला है, दो हरी मिर्च डाली है और एक इंच अदरक इसमें हम डालेंगे और पाँच हमने इसमें लहसुन की कलियां डाली हैं और एक बड़ा चम्मच हम इसमें नींबू का रस डालेंगे और स्वाद अनुसार इसमें हम नमक डाल देते हैं और इसमें आधा कप हम इसमें पानी डाल देते हैं और इसे हमें पीसना है। पहले इसे हमें मोटा-मोटा पीसना है, तो इस तरीके से पहले हम मोटा-मोटा इसे पीस लेंगे। अब हम इसमें फिर से आधा कप पानी डालते हैं और इसे हमें पीसना है बिल्कुल बारीक इस तरीके से। ये देखिए, इस तरीके का बिल्कुल बारीक हमें चटनी पीसना है इसका।
तो ये हमारे चटनी के लिए चलिए तड़का तैयार करते हैं। तो एक तड़के पैन में एक बड़ा चम्मच हमने तेल डाला है, उसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच सरसों, यानी कहीं कहीं पे इसे राई भी कहा जाता है। अब हम इस पे डाल देंगे सूखी लाल मिर्च, दो ली है मैंने और उसको इस तरीके से तोड़ लिया है। अब हम इसमें थोड़े से करी पत्ते डाल देते हैं ताकि इसका जो चटनी का जो स्वाद है वो बहुत बढ़िया आए। और थोड़ा सा इसमें हम हींग डाल देते हैं और अपनी, अपने जो तड़के को चटनी पे डाल देंगे और तड़के को चटनी में बढ़िया सा मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारी चटनी बनके तैयार हो गई हमारे नाश्ते के साथ में, या फिर आप किसी और भी आ, कोई आप डोसा बना रहे हैं, इडली बना रहे हैं, उसके साथ भी आप इसे सर्व कर सकते हैं, पराठे के साथ भी आप इसे खा सकते हैं। तो ये हमारी चटनी तैयार है। तो चलिए हम अपने बैटर को देख लेते हैं। तो चलिए बैटर को हम अच्छे से चला लेते हैं। इसे आप हमें तले से चलाना है ताकि इसके नीचे जो बैठा हुआ जो चावल का आटा है वो अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। तो हमने इसे बनाने के लिए एक नॉन स्टिक पैन लिया है। नॉन स्टिक पैन को बहुत अच्छे से आप गर्म कर लीजिएगा एकदम हाई फ्लेम पे, और इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच तेल और इसे हमें चारों तरफ से फैला लेना है। जो हमारा पैन है वो हमें बढ़िया सा गर्म कर लेंगे, तभी अच्छा सा हमारा जो नाश्ता है वो बन पाएगा। तो चलिए ये बैटर को यूज़ करने से पहले हम इसे बढ़िया सा चला लेते हैं और इसे हमें इस तरीके से चारों तरफ घुमाते हुए हमें इस पूरे पैन में फैला लेना है। तो ये आप देख सकते हैं कि थोड़ी देर के बाद ये ऊपर का जो पार्ट है वो सूख गया है और तीन मिनट के बाद हम इसे पलट लेंगे। आप चाहें तो इसे बिना पलटे भी यूज़ कर सकते हैं, कोई बात नहीं। तो ये देख सकते हैं ये कितना सुंदर लग रहा है देखने में और ये खाने में भी बहुत टेस्टी है। तो इसे हमने दोनों तरफ से उलट पुलट लिया है और हमारा जो ये चावल का डोसा है वो रेडी है सर्व करने के लिए। तो इसी तरीके से हम अपने बाकी बचे हुए बैटर का भी डोसा बना लेंगे। तो है ना फ्रेंड्स, ये बहुत ही इजी और सिंपल टेस्टी नाश्ता आप जब चाहें तब आप ब्रेकफास्ट में आप इसे बना सकते हैं। और इसका आपको टेस्ट और बढ़ाना है तो आप चाहें तो ऊपर से थोड़ा तेल या बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे ये और स्वादिष्ट बन जाएगा। तो आप इसे चाहें तो बिना पलटे भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं इस तरीके से। यदि आप और क्रिस्पी डोसा बनाना चाहते हैं तो आप इस बैटर में आधा कप पानी और मिला दीजिएगा और ये याद रखिएगा कि हमें इस पैन पे तेल नहीं लगाना है और इसे हमें तीन से चार मिनट इसे इसी तरीके से रखना है। और फिर ये आपको मैं दिखाती हूँ कि ये कितना बढ़िया बना है। तो इसे हमें चटनी के साथ, जो हमें चटनी बनाई है उसके साथ, सॉस के साथ सर्व करिए। और ये देखिए हमारा एकदम क्रिस्पी डोसा बनके तैयार हो गया है। मैं आपको दिखाती हूँ ये कितना क्रिस्पी है। तो आपको इसकी आवाज़ से पता ही चल गया होगा कि ये कितना क्रिस्पी है। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.